प्राइम टीवी प्यम मोदी चुनाव जीतने के लिए लगातार रेलिया, शीला न्यास, लोकारपण और कई आयोजन कर रहे हैं। प्यम मोदी ने काफी देर तक सीम योगी के साथ बातचीत की और इस दोरान मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ के कंदे पर हाथ रखकर टेहलती नजर आए। सीम योगी ने प्यम के साथ अपनी फोटो ट्वीट करते हुए एक कविता लिखी। देखते ही देखते ये फोटो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गई। हर कोई इन फोटो के अपने माईने निकाल रहा है। सीम योगी ने प्रधान मंत्री मोधी के साथ जो तस्वीर शेयर की है। उसके साथ उन्होंने लिखा है हम निकल पड़े हैं प्रड़ करके, अपना तन्मन अर पड़ करके, जिद है एक सूर्य उगाना है, अंबर से 2022 के मुख्यमंत्री के चहरे को ही नहीं दिखाता, बलकि योगी और मोधी की केमिस्ट्री को भी सामने रखता है। इसके साथ ही ये भी साफ हो गया है कि अगले चुनाव में एक बार फिर मोधी योगी की जोड़ी सब के सामने होगी। पूर्वान चल एक्सप्रस वे के उद्गाटन के दौरान सीम योगी मोधी की गाड़ी के पीछे चलते नजर आये थे। इसके बाद अखिले श्यादम ने सीम योगी पर तंज कसा था। आज पीम और सीम की इस तस्वीर ने उस वीडियो का जवाब भी दे दिया है। की इस तस्वीर पर विपक्ष हमलावर हो गई है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने शायराना अंदाज में तंज कसा है। उन्होंने लिखा कि दुनिया की खातिर सियासत में कभी यू भी करना पड़ता है। बेमन से कंधे पर रखात कुछ कदम संचलना पड़ता है। तो वही सपा मलसी सुनील सिंग यादव ने तंज कस्ते हुए लिखा कि तुमसे ना हो पाएगा। यू पी में तो अखिलेश ही आएगा। साथ ही कॉंग्रेस प्रवक्ता सुरेंद्र राजपूत ने तंज कस्ते हुए कहा कि आप निकल पड़े हैं या आग को निकाला जा रहा है। फिलहाल अब तो ये आने वाला वक्त ही बताएगा कि जनता इस बार प्रदेश की बात दौड किस के हाथ में देगी। ब्योरो रिपोर्ट प्राइम टीवी प्राइम टीवी किस कास रिपोर ने बस इतना है और देश उरिया की तमाम खबरों के लिए देखते रही है प्राइम टीवी नमस्कार आपका पसा